हेलो फ्रेंड तो कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका हमारा भारत चैनल पर एक और फैस्ट वीडियो के साथ आज हम बात करेंगे एसल एनर्जी के एक नए प्रोडेक्ट के बारे में ये है एलेक्ट्रिक बाइक इसके बारे में आज हम पूरा रिव्यू करेंगे मार्किट के अंदर लौंच हुआ है इसके अंदर जो फीचर्स हैं वो इस प्रकार है कि ये बैटरी का ओडो मेटर है जिसमें बैटरी के इंडिकेटर्स आते हैं कि बैटरी कितनी चार्ज है और कितनी इसमें कमपणी ने लाइट की स्वीधा साथी साथ होन की और इंडिकेटर्स की सुईधा दे रखी है इसमें आगे पीछे के दो ब्रेक्स हैं जो पीछे का ब्रेक है वो ड्रम ब्रेक है जो कंपनी ने दिया है ये ये ड्रम ब्रेक इसके अंदर है ये ड्रम से ब्रेक अच्छी गृप बनती है इसकी जो frame warranty है वो 10 साल frame warranty कमपनी देती है इसके अंदर 2 साल battery की life कमपनी देती है एक साल इसकी जो electric wires इसके अंदर है उसकी जो warranty है वो एक साल company आपको provide करती है इसके अंदर light जो है वो आगे ये जो projector नुमा light है ये company आपको inbuilt इसमें देती है इसमें ये carry एक bag दिया हुआ है छोटा सा जिसमें जैसे कि आप घर का कोई भी छोटा सा समान इसमें आप ला सकते हैं tubeless tires इसके अंदर हैं दोनों tires tubeless हैं और alloy wheel इसके अंदर company आपको provide कराती है इसके अंदर जो ये pedals हैं ये pedals आप remove भी कर सकते हो और इने pedals के साथ अगर battery में emergency में कभी battery अगर आपकी discharge हो जाए तो आप इनसे use करके cycle को चला सकते हो एक बार full charge होने के बाद ये cycle कम से कम 50 से 60 km चलेगी और इसकी speed लगबग 30 रहेगी इस cycle के अंदर दो stand company देती है जो parking stands है एक side का stand जो bike में आप इसे use कर सकते हो easily open और एक पीछे का ये वाला stand ये दो stand इसके अंदर company देती है ये stand automatic अपने आप लोग हो जाता है और जब आपको ये cycle उतार नहीं हो तो इसे पैर से पीछे करने के बाद आप cycle को remove कर सकते हो अपने stand ये इसके अंदर है और साथी साथ company दो remote साथ में देती है ये keyless remote है आप इससे lock कर सकते हो unlock कर सकते हो start कर सकते हो और parking में खड़ी करने क अलाम से पता लगा सकते हो कि आपका vehicle कहां पर खड़ा है ये चाबी की दो और साथ साथ remote से भी start हो सकती है ओफ हो सकती है lock हो सकती है lock होने के बाद इसका जो पीछे का tire है वो automatic lock हो जाएगा अगर कोई से छेडने की कोशिश करता है तो धन्यवाद